अल्यकूम सिख्स रोजा बहुत मुबारक हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्तियार की तेयरी तो आज मैं आपको एक रेसिपी दे रही हूं फुल रेसिपी शामी कबाब टिक लिये की तो यहां पे गालेक ब्रेच बिना रही हूं मैं यहां को बाद में बताऊंगी तो अब मैं यहां पे ले रही हूं एक किलो कीमा उसके साथ मैं लिए 200 ग्राम चने की दाल बाकी सब मैंने 10 बारा लाल मिर्च सूखी देश पात प्याज अध्रक लहसुन और नमक तो यहां पे गालेक के लिए मैं आटा बना रही हूं आटा गूनने के लिए मैं इसके अंदर कुछ हब्स टालें और यहां पे मम्मी गूंदरी थी मही रात का आटा जो के रोटी बनाई जाएंगी जिसाटे से तो यहां मैंने गाली ब्रेक काटी को रेस्ट पर रख दिया होने कि यहां पे हम कूकर लेंगे उसके अंदर कीमा चुड़ाएंगे और दाल डालेंगे और बाकी अब यहां मैं बना रही हूं दही पापडी चार्ट तो दही पापडी चार्ट के लिए मैंने यहां पे आटा लगा लेना है मैधा लेने उसके अंदर में अजवाई तेल डाला है और इसको अच्छे तरीके से गूंद लेना है अगूंद करके इसके पार्टिशन कर लेना है त्री पार्ट्स में इसको डिवाइड करके आपने इस तरीके से पतला बेलना है कप की हेल्प से कोच भी सरकल हो उसकी हेल्प से आपने इसको इस तरीके से कट करने और फ्राइ कर लेना है और इसके इंदर फॉक्स से आप नि वारी मिर्चे दरक बारी बारी कटी वही अधनिया और आप यहां पर मैंने जो बचा था आटा मैंने उसके नमक पारे बना लिए जो कि चाहे के साथ बहुत यम लगते हैं तो यहां बने रही थी मीटी सौड जो की बिल्कुल हैंट डू हैंड बन जाती है अगा आपको इसकी अगर बना लिए तो प्लीज मुझे कमेंट करें तो मेरा आटा दो गुंटे बाल यह हो चुका है देड़ से मैं दो देड़ गंटे रखा था इसको टाइम नहीं था जादा तो यहां पर नमक पारे भी सेक लिए हैं मैंने और इनको निकाल लिया एक प्लेट में और यहां तो ऐसे पर रहने रहें दो आटा था रही तो और रस जीट अचे को अपर बनाया के लिए तो अपर से ब्स धिक रहे हैं तो कि अन्या पीर है तो अपर नत्या जाता हुटिया तो अब यहां परियो इमने जास्त इसल करक़ने बना पकॉडी जो ओना रहा हैं सुंत बेसन यूज नहीं किया उसमें मक्य काटा यूज करा है तो यहां पर मैं दो तरीके गालिक बना रही थी एक नॉर्मल और एक बना रही थी मैं आप पीज़ गालिक ब्रैज इसके अंदर मैं ने पीजा सॉस रखी थी और वेजमियोनी रखे और मैं इसको प्लेट को अच्छे तरीके से इसके अंदर मैंने प्लेट के अंदर बटर लगाया थोड़ा सा मक्य काट डाला और गाले प्रैक को अपने बेक होने के लिए रख दिया और जल्दी जल्दी मैंने सफाही करी क्योंकि बहुत जादा फैलावा हो गया था तो मैंने सॉस जो थी हो मैंने फ्लेज मे आप देख सकते हो गैलर भी बहुत अच्छा आता है क्रिस्प बहुत अच्छा आता है आपकोड़ियो में तो हमारे जो चैने ते वो कल के बच गए तो हमने दुबारह से गरम कर लिया था इंग यहां पर कट रहते तो मैंने यहां ने दस्तखान लगा दिया तो मैंने तश यहां पर दूआ कर रहे हैं तो आप जलदी से ज़स्ता खाया और दूआ करी और अगर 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 आपको ग्रेट का एक चीज पॉल होतु हो दिखनी है तो आप वीडियो के एंड में में वो डाला है तो आप जाकर के देख सकते हैं यहां पर हमने धन्या तेल के अन्दर जरूर देखें चीज कुल अश्रान कबाब के लिए धन्या लिया धन्या गरस साबों भन्या थेला सामान यह कमारे चैश्ज की न्या लए फाब आपने ऐसमे पानिया और प्यास फ्राई करते हुँ इसा ने अब मिक्सिर और न् 13 वाद हो एक जाया जरूर चिंगास रवाफ लेमन और शुझे तरही के से भून लेंगे तो भून जाएगा थोड़ा होने देंगे ठंडा होने के बाद हमें इसको इसके टकीया बनानी है और इसको दू अंडे लिए हैं विद नमक डाला है थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउड़ी डाल करें इसके इंदर हमने इन तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे खुबसूरत कवाब लग रहे हैं और यह खाने में भी इतने ही जबरदस्त लगते हैं अन्डा अगर आप डालना चाहते हैं तो आपन को नॉर्मली भी बना सकते हैं को आप यह गज़वाब बन के रेड़ी हो चुके हैं यह रहत के इस चाइम बच रहे थे हमाईं सारह आठ जल्दी अलती हमने कवाब बनाए और कवाब बनाकर के और फिर जो कर बन चुके थे तो आपको एक वाब जरू ट्राय करने एक बर मजानों में और जब कवाब बन चाह आप रोजी देखते हो मेरे गलाए चाह तो हम रोजी पीते हैं जब देख जल्दी से में रुपारें जाए के साथ गारलिक बचे थे तो जो दुबरादा बेक करा थे तो कि मैं ने तीन गारलिक बनाए पना थे केटली में से कपस में निकाल रही थी और सबको दे रही थी तो अब आप वाला पल जो मैं आपको बता रही थी जो कि बहुता सेटिस्वाइंग होता है इसका चीस पूल देखना तो देख सकते हैं कितना अमेजिंग लग रहा है दिखने में तो चलिए चलती हूं नेक्स व्ल